सब्सक्राइब कीजिए techno desai चैनल को और घंटे के बटन को दबाकर टेक्नोलॉजी से जुड़ी वीडियो हर रोज़ सबसे पहले देखिए। Hello friends, दोस्तों अगर आप एक अच्छा smartphone लेना चाहते हैं जिसके अंदर आपको अच्छा प्रोसेसर देखने को मिले, अच्छा डिस्प्ले देखने को मिले और अच्छी एक बैटरी देखने को मिले और अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिले, तो इस तरह के smartphone आप कैसे ढूंढ सकते हैं वो आपको आज हमारे इस वीडियो देखने के बाद आपको smartphone आपको कौन सा लेना चाहिए वो आपके सभी फीचर्स इन स्मार्टफोन्स में से आपको देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं top five smartphone under twenty thousand rupees. तो मैं आज आपको बीस हज़ार रुपये के अंदर ऐसे smartphone के बारे में बताने वाला हूं जिसमें आपको एक अच्छा डिस्प्ले, सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिले और एक हाई पावर प्रोसेसर देखने को मिलेगा और एक अच्छी बैटरी यानी पाँच हज़ार से छः हज़ार एम एच वाली आपको बैटरी देखने को मिल सकती है और एक अच्छा quad कैमरा सेटअप आपको देखने को मिले। तो इस तरह के मोबाइल फ़ोन आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो इस सबसे पहले पाँचवें नंबर से स्टार्ट करेंगे। पाँचवें नंबर पर हमारा smartphone निकल कर आता है रेडमी की तरफ से के ट्वेंटी। रेडमी के ट्वेंटी एक बहुत अच्छा smartphone है जिसमें आपको एक अच्छा प्रोसेसर मिलता है, अच्छी बैटरी मिलती है, अच्छा कैमरा सेटअप मिलते हैं। चलिए जानते हैं इसके बारे में फटाफट स्पेस के बारे में। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो इसके अंदर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो बहुत ही हाई पावर है, जिसमें अच्छी तरह से गेमिंग और फ्री फायर वगैरह खेल सकते हैं। स्टोरेज की बात करें तो छः जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज के साथ में यह smartphone आपको देखने को मिल सकता है। प्राइस की बात करें तो यह smartphone आपको बीस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिल जाएगा। हालांकि अलग-अलग वेबसाइट पर आपको अलग-अलग प्राइस देखने को मिल जाएंगे, लेकिन अमेजोन पर आपको बीस हज़ार रुपये के आसपास ये smartphone देखने को मिल जाएगा। और वही बात करें कैमरा सेटअप की, तो इस smartphone के अंदर ट्रिपल रियल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है बैक साइड के अंदर, जिसमें 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और इसके साथ में 12 मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा और थर्ड कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का देखने को मिल सकता है। और वही फ्रंट कैमरे की बात करें तो 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल सकता है। दोस्तों अभी बात करते हैं इस smartphone के डिस्प्ले की। इस smartphone में आपको 6.39 इंच का full H D plus super AMOLED display देखने को मिल सकता है, जो डायनेमिक डिस्प्ले के साथ लेंस है। बात करें स्क्रीन रेजोल्यूशन की तो तेईस सौ छियालीस बाई एक हज़ार अस्सी का पिक्सल्स का एक स्क्रीन रेजोल्यूशन देखने को मिलता है और इस स्मार्टफोन की फ्रंट और बैक में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल सकता है। इस डिस्प्ले बहुत अच्छा है और बात करें बैटरी बैकअप की तो चार हज़ार एम एच की बैटरी बैकअप दी गई है और इसमें अठारह वोल्ट का क्विक फास्ट चार्जर देखने को मिल सकता है। दोस्तों मुझे यहाँ पर इस smartphone के अंदर सब कुछ बढ़िया है, प्रोसेसर अच्छा है और डिस्प्ले अच्छा है, कैमरा सेटअप भी अच्छा है। यहाँ पर बैटरी थोड़ी कम दिखाई देखने को लगती है, हालांकि फिर भी बहुत अच्छा है, इसलिए मैंने इसको नंबर पाँच पर रखा। चलिए बात करते हैं नंबर फोर पर। नंबर फोर पर हमारा निकल कर आता है सैमसंग की तरफ से Samsung Galaxy M thirty one S, जो हाल ही में रिलीज हुआ है। Samsung Galaxy M thirty one S बहुत अच्छा smartphone है। इसमें आपको एक अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, अच्छी बैटरी मिलती है और अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस और अच्छी प्रोसेसर देखने को मिल जाती है। चलिए इस फ़ोन के बारे में बात करते हैं फटाफट स्पेस के बारे में।
इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो 6.5 इंच का full H D plus super AMOLED display आपको इस smartphone के अंदर देखने को मिल सकता है। स्क्रीन रेजोल्यूशन की बात करें तो चौबीस सौ बाई एक हज़ार अस्सी पिक्सल्स का स्क्रीन रेजोल्यूशन देखने को मिल सकता है। वही इस डिस्प्ले के अंदर आपको 16 मिलियंस कलर्स आपको देखने को मिल सकते हैं। वही दोस्तों बात करें वही बात करें प्रोसेसर की तो ऑक्टा कोर का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो 2.3 गीग्स के साथ, इसमें सैमसंग एक्सीनोस 9611 का प्रोसेसर देखने को मिलता है। बैटरी परफॉर्मेंस की बात करें तो छः हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी दी गई है और 25 वोल्ट का फास्ट चार्जर देखने को मिल सकता है। दोस्तों वही कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो इसके अंदर चार रियल कैमरे बैक साइड के अंदर दिए गए हैं। 64 मेगापिक्सल प्लस 12 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल के कैमरे दिए गए हैं। फ्रंट कैमरे की बात करें तो 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। बैक साइड में एलईडी फ्लैश आपको देखने को मिल सकती है। वहीं स्टोरेज की बात करें तो इस smartphone के अंदर छः जी बी रैम और one twenty eight G B storage आपको इस smartphone में दिया गया है। अधिक ज़रूरत पड़े तो माइक्रो यू एस डी कार्ड की मदद से पाँच सौ बारह जी बी आप इसमें स्टोरेज लगा सकते हैं। दोस्तों प्राइस की बात करें तो ये smartphone भी आपको बीस हज़ार के आसपास देखने को मिल सकता है। अलग-अलग वेबसाइट पर अलग-अलग प्राइस के हिसाब से देखने को मिल सकता है। वही दोस्तों अदर फीचर्स की बात करें तो इसके अंदर आपको फोर जी नेटवर्क मिलता है, ड्यूल सिम नैनो मिलती है और कनेक्टिविटी के तौर पर यहाँ पर वाईफाई, ब्लूटूथ, जीपीएस, एनएफसी वगैरह सब कुछ देखने को मिल सकता है। सेंसर की बात करें तो यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है और A I A I face unlocking system भी आपको स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल सकते हैं। बाकी लाइट सेंसर, प्रॉक्सिमिटी सेंसर जैसे मीटर सेंसर सब आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल सकते हैं और three point five M M का ऑडियो जैक भी इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं हमारे तीसरे स्मार्टफोन के बारे में। तीसरा स्मार्टफोन हमारा निकल कर आता है रियलमी की तरफ से, जो six pro. Realme six pro एक बहुत ही अच्छा फ़ोन है। इसमें आपको अच्छा डिस्प्ले मिलता है, अच्छा प्रोसेसर देखने को मिलता है, अच्छी बैटरी मिलती है और अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। चलिए जानते हैं इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में। इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो 6.6 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि एक 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आपको दिखाई देने वाला है। वही इसकी पिक्सल्स की बात करें चौबीस सौ बाई एक हज़ार अस्सी पिक्सल्स का स्क्रीन रेजोल्यूशन देखने को मिल सकता है। और इस, इस डिस फ्रंट में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल सकता है। वही बात करें इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर की तो Qualcomm Snapdragon seven seven twenty G का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो बहुत ही अच्छा प्रोसेसर माना जाता है। तो दोस्तों वही बात करें इस स्मार्टफोन के स्टोरेज और रैम की तो आठ जी बी रैम और one twenty eight G B storage आपको इस स्मार्टफोन में दिखाई देने वाला है। वही प्राइस की बात करें तो यह स्मार्टफोन आपको अठारह हज़ार रुपये में आपको देखने को मिल। वही कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो बैक साइड के अंदर चार रियल कैमरे दिए गए हैं, जो 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 12 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर आपको देखने को मिल सकता है। वही सेल्फी कैमरे की बात करें तो फ्रंट में आपको ड्यूल सेल्फी कैमरा देखने को मिल सकता है, यानी in display dual selfie camera देखने को मिल सकता है, जो 16 प्लस आठ मेगापिक्सल का आपको दिखाई देने वाला है। वही बात करें बैटरी बैकअप की तो चार हज़ार तीन सौ एम एच की बैटरी बैकअप आपको देखने को मिल सकती है, साथ में तीस वोल्ट का फास्ट चार्जर भी आपको देखने को मिल सकता है। अदर फीचर्स की बात करें तो आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल सकता है और वही कनेक्टिविटी के तौर पर आपको ड्यूल सिम नैनो दिखाई देगा और वही इसके अंदर और भी बहुत सारे कनेक्टिविटी फीचर जैसे ब्लूटूथ, वाईफाई वगैरह सब कुछ आपको इसमें फ़ोन में देखने को मिल सकता है।
चलिए बात करते हैं नंबर दो नंबर के स्मार्टफोन पर आपको कौन सा स्मार्टफोन निकल कर आता है। दो नंबर पर हमारा स्मार्टफोन निकल कर आने वाला है रियलमी की तरफ से, जो X two. Realme X two एक अच्छा स्मार्टफोन है। इसमें आपको एक अच्छी डिस्प्ले, अच्छा परफॉर्मेंस और अच्छा कैमरा सेटअप और एक अच्छी बैटरी लाइफ देखने को मिल सकती है। चलिए जानते हैं इस स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस के बारे में।
इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो 6.4 इंच का dew water drop full screen display देखने को मिलता है, तो जो सुपर एमोलेड के तौर पर आपको डिस्प्ले देखने को मिल सकता है। स्क्रीन रेजोल्यूशन की बात करें तो तेईस सौ छियालीस बाई एक हज़ार अस्सी पिक्सल्स का स्क्रीन रेजोल्यूशन देखने को मिल सकता है। दोस्तों वही कैमरे परफॉर्मेंस की बात करें तो चार रियल कैमरे बैक साइड के अंदर दिए गए हैं, sixty four plus eight plus two plus two, ये चार रियल कैमरे इस स्मार्टफोन में दिए गए हैं, जो एलईडी फ्लैश के साथ में ये स्मार्टफोन आपको मिल सकता है। वही बात करें फ्रंट कैमरे की तो फ्रंट कैमरे के अंदर आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल सकता है, जो कि एक सुपर सेल्फी कैमरा के तौर पर आपको देखने को मिल सकता है। वही स्टोरेज की बात करें तो फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज के साथ में ये स्मार्टफोन आपको देखने को मिल सकता है। और वही प्राइस की बात करें तो सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी अठारह हज़ार रुपये के अंदर ये स्मार्टफोन आपको देखने को मिल सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से रख कर आप देख सकते हैं। अगर आप कैमरे के बारे में अच्छा स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो इसको आप खरीद लेना चाहिए। वही बात करें बैटरी लाइफ की तो बैटरी लाइफ की बात करें तो चार हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। इसके साथ में 30 वोल्ट का सुपर वॉक चार्जर आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल सकता है। और इस के साथ में आपको three point five M M audio jack देखने को मिलता है और U S B type C port आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल सकती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, फेस लॉकिंग सिस्टम आपको देखने को मिल सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर वाईफाई, यूएसबी, जीपीएस, एनएफसी वगैरह आपको ड्यूल सिम नैनो मिलती है और फोर जी नेटवर्क आपको स्मार्टफोन में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर एक बढ़िया फ़ोन निकल कर आता है आपको अठारह हज़ार रुपये में, जिसमें आपको एक अच्छा बैटरी मिलती है, अच्छा डिस्प्ले मिलता है। और दोस्तों बात करें परफॉर्मेंस की तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी का प्रोसेसर देख, देखने को मिलता है इस स्मार्टफोन के अंदर। तो ये स्मार्टफोन देर किस बात की दोस्तों, इससे सा स्मार्टफोन आपको नहीं मिलतेगा, बहुत ही कम रेट में है। अठारह हज़ार रुपये के अंदर आपको एक बढ़िया स्मार्टफोन देखने को मिल रहा है। लिंक मिल जाएगा, आप देखना चाहते हैं तो बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। अब बात करते हैं अपने पहले स्मार्टफोन के बारे में। हमारा पहला स्मार्टफोन यहाँ पर निकल कर आता है मोटोरोला वन फ्यूजन प्लस।
Motorola one future plus एक अच्छा smartphone है, एक सुपर smartphone है। इसमें आपको अच्छा display, full H D plus display मिलता है, एक पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलता है, एक quad कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, अच्छी बैटरी लाइफ देखने को मिल सकती है। तो चलिए जानते हैं फटाफट इस smartphone के बारे में, स्पेस और फीचर्स के बारे में। डिस्प्ले की बात करें तो 6.5 इंच का full H D plus I P S L C D display देखने को मिल सकता है। और रेजोल्यूशन की बात करें तो यहाँ पर तेईस सौ छियालीस बाई एक हज़ार अस्सी पिक्सल्स का स्क्रीन रेजोल्यूशन देखने को मिल सकता है। दोस्तों वही बात करें अगर पावर प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी का प्रोसेसर देखने को मिल सकता है। एक अच्छा प्रोसेसर आपको गेमिंग वगैरह खेलने के लिए आपके एक बढ़िया प्रोसेसर देखने को मिल सकता है और I P S L C D display देखने को मिल सकता है। आप तो इससे बड़ा और आपके लिए और क्या हो सकता है। दोस्तों बात करें इस smartphone के स्टोरेज और रैम की तो छः जी बी रैम और sixty four G B storage के साथ में यह smartphone आपको देखने को मिल सकता है। भाई कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर कैमरा सेटअप की बात करें तो quad कैमरा सेटअप आपको देखने को मिल सकता है, जो sixty four plus eight plus five plus two चार रियल कैमरे आपको बैक साइड के अंदर देखने को मिल सकते हैं। वही फ्रंट कैमरे की बात करें तो फ्रंट कैमरे में यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों बैटरी लाइफ की बात करें तो पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलती है। साथ में आपको एक क्विक टर्बो पावर 18 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिल सकता है। वही दोस्तों other features and connectivity features की बात करें तो इसके आपको फोर जी नेटवर्क मिल जाता है, ड्यूल सिम नैनो मिल जाती है और सेंसर के तौर पर यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है और साथ ही में आपको A I face unlocking system भी देखने को मिल जाता है और three point five M M audio jack मिल जाता है और U S B type C का पोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात करें तो वाईफाई, ब्लूटूथ, जीपीएस, एनएफसी वगैरह सभी सिस्टम, सभी कनेक्टिविटी फीचर्स आपको इस smartphone के अंदर देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों अभी बात करते हैं smartphone की प्राइस की। प्राइस को देखा जाए तो यहाँ पर यह smartphone आपको सत्रह हज़ार पाँच सौ से से सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के आसपास यह smartphone देखने को मिल जाएगा। यानी हर वेबसाइट पर आपको अलग-अलग रेट देखने को मिल जाएगी, लेकिन आपको अमेज़न पर सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये के अंदर यह smartphone देखने को मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप इसको बाय करना है तो कर सकते हैं। दोस्तों मोटोरोला एक अच्छा smartphone है जिसमें आपको एक quad कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, अच्छी बैटरी मिलती है और एक अच्छा प्रोसेसर देखने को मिलता है। इससे बड़ा आप और क्या हो सकता है। तो दोस्तों फाइनली आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल पर पहले आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.